Hey guys, welcome to Disha agriculture academy. आप सभी का दिशा एग्रीकल्चर परिवार में बहुत बहुत स्वागत है। आप सभी के लिए बहुत important video BSc AG fifth semester agriculture marketing trade and price, काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्नों को लेकर आ चुका हूं आपके बीच में। तो वीडियो को देखो, आपको पूरा बात करना है, क्योंकि आप सभी जानते हैं आज जो आपका पेपर हुआ था crop pest insect and their management का, सीधे प्रश्न आपके वीडियो से मिले थे, है ना। तो यहाँ पर जो कंटेंट दिया जाता है to the best exam oriented content आपको प्रोवाइड किया जाता है। तो वीडियो पूरा वॉच किया करिए, ठीक है ना। अगेन आपको बता दूं, BSc AG fifth semester के WhatsApp group का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, लिंक पर क्लिक करके ग्रुप को ज्वाइन कर लीजिए। कंटिन्यू करते हैं क्लास को। बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, रिपीट होने वाले क्वेश्चंस हैं। यकीन मानिए इस क्लास से कम से कम एक या दो क्वेश्चंस कल एग्जाम में आपके पक्का मिलेंगे, इसलिए वीडियो पूरा वॉच करना बेहतरीन तरीके से, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर एक क्या है हमारा, नाबार्ड। नाबार्ड क्या है, पहले इसका पूरा नाम देख लीजिएगा, national bank for agricultural and rural development. यानी जो नाबार्ड है ये national bank for agriculture and rural development है, ठीक है ना। नाबार्ड के मुख्यालय की बात की जाएगी तो कहाँ पे है, मुंबई में है भाई, ठीक है ना। 12 जुलाई 1982 को स्थापित national bank for agriculture and rural development एक विकास वित्तीय संस्थान या बैंक है जो मुख्य रूप से भारत के ग्रामीण क्षेत्र पर केंद्रित है। यानी नाबार्ड एक ऐसी बैंक है जो मुख्य रूप से ग्रामीण क्षेत्र के विकास के लिए काम करती है, ठीक है ना। बात करी जाएगी जो नाबार्ड है, शिवरमन समिति की सिफारिश के आधार पर जो है नाबार्ड की स्थापना, शिवरमन समिति की सिफारिश के आधार पर जो नाबार्ड है उन्नीस सौ इक्यासी को लागू करने के लिए संसद के एक अधिनियम के द्वारा नाबार्ड की स्थापना 12 जुलाई उन्नीस सौ बयासी को कर दी गई थी। तो नाबार्ड की स्थापना किस समिति की सिफारिश पर हुई थी? शिवरमन कमेटी की सिफारिश पर हुई थी और स्थापना हुई थी 12 जुलाई उन्नीस सौ बयासी को, ठीक है ना। बात करी जाएगी जो यह सर्वोच्च निकाय यानी सर्वोच्च संस्था है जो कृषि और ग्रामीण भारत की अन्य आर्थिक गतिविधियों के लिए नीति निर्माण और योजना की जिम्मेदारी सुनिश्चित करता है। यह कृषि और ग्रामीण विकास के तहत विभिन्न परियोजनाओं के लिए ऋण सुविधा, प्रत्यक्ष वित्त और लघु और दीर्घकालिक ऋण प्रोवाइड कराता है। यानी जो नाबार्ड है ये प्रत्यक्ष रूप से वित्त प्रोवाइड कराता है, चाहे लघु लघु के कुछ समय के लिए और दीर्घकालिक यानी लंबे समय के लिए भी ऋण प्रोवाइड कराता है। तो नाबार्ड काफ़ी इंपॉर्टेंट है, आपके एग्जाम में आ सकता है। बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट की तरफ। अगला क्वेश्चन है जीएसटी। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न है। तो जीएसटी का पूरा नाम क्या था? Goods and services tax. Goods and services tax. Hindi में इसका अर्थ क्या होता है? माल एवं सेवा कर।
इसे वस्तुओं की खरीदारी करने पर या सेवाओं के इस्तेमाल करने पर चुकाना पड़ता है। कोई भी आप वस्तु को परचेज करते हैं या कोई भी आप सेवा का लाभ उठाना चाहते हैं तो ये कर के रूप में आपसे पड़ता है। पहले मौजूद कई तरह के टैक्स होते थे, जैसे excise duty, VAT, entry tax, service tax आदि को हटा करके अब क्या कर दिया गया, ये सारे टैक्स को हटा दिया गया है। अब केवल और केवल आपसे क्या पड़ता है, जीएसटी। यानी पहले आप कई प्रकार के टैक्स आपसे पड़ते थे, जैसे एक्साइज ड्यूटी है, वैट है, एंट्री टैक्स है, सर्विस टैक्स है, लेकिन इन सभी को हटा दिया गया है। केवल क्या लागू किया गया, जीएसटी। ठीक है, जीएसटी की बात करी जाएगी यहाँ पे तो क्या है, जीएसटी काउंसिल ने लोगों की वस्तुओं और सेवाओं की अनिवार्यता के हिसाब से उनको पाँच प्रकार के टैक्स स्लैब्स में श्रेणीबद्ध किए। यानी जीएसटी के कुल पाँच प्रकार होते हैं टैक्स के, जो विभिन्न प्रकार के हैं, कैटेगरीज में कर दिया, यानी डिवाइड किया गया। तो पाँच परसेंट, बारह परसेंट, अठारह और अट्ठाईस परसेंट। जीरो परसेंट होना चाहिए यहाँ पे, जीरो परसेंट, पाँच परसेंट, बारह परसेंट, अट्ठारह और अट्ठाईस, जीरो, पाँच, बारह, अठारह और अट्ठाईस, यानी ये पाँच प्रकार के टैक्स कस्टमर से पड़ते हैं। हालाँकि जुलाई 2017 में जीएसटी लागू होने के बाद विभिन्न वस्तुओं और सेवाओं पर लागू टैक्स की इन दरों में कई बदलाव किए जा चुके हैं। तो आपको इतनी बात आनी चाहिए। ये जो कंटेंट आपको मिल रहा है, इस प्रकार का कंटेंट आपको किसी भी कॉपी में नहीं मिलेगा, किसी भी बुक्स में नहीं मिलेगा, किसी भी नोट्स में नहीं मिलेगा, क्योंकि यहाँ पे सेलेक्टेड चीज़ें आपके लिए कलेक्ट करके बनाई जाती हैं। एग्ज़ाम ओरिएंटेड कंटेंट यहाँ पे टाइप किया जाता है, बनाया जाता है, तब आपको दिया जाता है। बहुत मेहनत लगती है एग्ज़ाम के हिसाब से पेपर को सेट करने में। ये नहीं कि जहाँ से मनाए वहाँ से पढ़ा दिया जाए, वहाँ से ऐसा नहीं है। यहाँ पे मेहनत की जाती है, टीम के साथ में काम होता है। चलिए भाई नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलेंगे हम लोग। नेक्स्ट नहीं बल्कि यही क्वेश्चन है अभी। अगर बात करी जाएगी कि टाइप ऑफ जीएसटी, यानी जो जीएसटी वो कितने प्रकार की होती है, तो जीएसटी तीन चार प्रकार की होती है। नंबर एक सी जीएसटी है, है ना। सी का मतलब क्या, सेंट्रल है, मतलब जो सी जीएसटी है ये केंद्र के द्वारा फिक्स, केंद्र के स्तर पर लगती है। एस जीएसटी का मतलब स्टेट जीएसटी है, ठीक है। यू जीएसटी का मतलब क्या है, यूनियन टेरिटरी जीएसटी है। केंद्र शासित जो प्रदेश होते हैं उसमें यू जीएसटी यूज में लाई जाती है। आई जीएसटी की बात करी जाएगी तो क्या है, इंटीग्रेटेड जीएसटी। इंटीग्रेटेड का मतलब क्या होता है, यहाँ पे राज्य और केंद्र, यहाँ पे राज्य और केंद्र ये दोनों शामिल होते हैं। जो इंटीग्रेटेड जीएसटी होती है ये केंद्र और राज्य इसमें दोनों समाहित होते हैं, ठीक है ना। तो जीएसटी के प्रकार कुल कितने हो गए, कुल चार प्रकार की जीएसटी होती है। तो जीएसटी के टाइप्स हैं वो कितने हैं, चार हैं। नंबर एक सी जीएसटी है, एस जीएसटी है, यू जीएसटी है और आई जीएसटी है। सी जीएसटी का मतलब सेंट्रल जीएसटी है, एस का मतलब स्टेट लेवल पर लगेगी ये, यू जीएसटी का मतलब जो टेरिटरी है मतलब केंद्र शासित प्रदेश है उनमें ये लगाई जाती है, और आई जीएसटी का मतलब होता है क्या, केंद्र प्लस स्टेट दोनों में ये समाहित और लागू की जाती है, ठीक है ना। तो जीएसटी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है।
जीएसटी का बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन छप सकता है एग्जाम में। जीएसटी और नाबार्ड, कुछ वीडियो में हमने जो पहले हमने वीडियो अपलोड किए हैं यूट्यूब पर, उन वीडियो को वॉच करना, वहाँ पर भी हमने कई सारे क्वेश्चंस को कवर किए हैं। तो डब्ल्यू टी ओ भी आ सकता है, एगमार्क भी आ सकता है। ये सारे क्वेश्चंस हमने अपने यूट्यूब पर वीडियो अपलोड किए, उनमें उनमें दिए हैं, तो आप उनको अच्छे से देखिए। बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट की तरफ। एक और बहुत बेहतरीन क्वेश्चन आ चुका है, रिटेल प्राइस क्या होता है, यानी जो खुदरा मूल्य होता है वो क्या होता है। ये काफ़ी अच्छा और इम्पोर्टेंट प्रश्न है। कोई भी दुकानदार किसी उत्पाद के लिए उस पर अधिकतम खुदरा मूल्य से अधिक रुपए नहीं मांग सकता। जैसे मान लीजिएगा कोई भी यहाँ पे आप कोई वस्तु खरीदना चाह रहे हो और वहाँ पर एमआरपी लिखा होगा, एमआरपी, जैसे कोई भी चीज़ आप ले रहे हो चालीस रुपये एमआरपी है उसका, कितना है, चालीस रुपये। तो कोई भी दुकानदार आपसे चालीस रुपये से ज़्यादा पैसा नहीं ले सकता, ये मैक्सिमम है। इससे ज़्यादा पैसा कोई भी दुकानदार नहीं ले सकता, जबकि जो कस्टमर यानी जो उपभोक्ता होगा वो इस एमआरपी पर कम पैसा करा सकता है, क्योंकि वो छूट उसको मिल जाती है तो वो पैसा कम करा सकता है, वो मोल तोल कर सकता है। लेकिन जो दुकानदार होता है वो जो है एमआरपी से ज़्यादा रेट पर वस्तु नहीं दे सकता, आपको ये समझना चाहिए आपको। तो कोई भी दुकानदार किसी उत्पाद के लिए उस पर अधिकतम खुदरा मूल्य से अधिक रुपए नहीं मांग सकता, परंतु जो उपभोक्ता है, जो उपभोक्ता है वो अधिकतम खुदरा मूल्य के लिए दुकानदार से तौल कर सकता है। समझ पा रहे बात को कि नहीं? तो ये बात आपको समझ में आ गई होगी, ठीक है ना। रिटेल प्राइसिंग यही होता है कि जो दुकानदार होगा वो एमआरपी से ज़्यादा आपसे पैसे नहीं लेगा, क्योंकि मैक्सिमम होता उतने से ज़्यादा पैसे आपसे नहीं ले सकता, ये गारंटी होती है। और दूसरी बात, जो उस, जो कस्टमर होगा, जो उपभोक्ता होगा, वो एमआरपी पर पैसे कम करा के दे सकता है, वो मतलब वो जो है मोल भाव कर सकता है। जो कस्टमर है वो एमआरपी पर मोल भाव कर सकता है, लेकिन एमआरपी से अधिक रेट पर जो है दुकानदार जो है वस्तु को नहीं दे सकता। समझ गए होंगे आप बात को। बात करी जाएगी मार्केटेबल सरप्लस और मार्केट, मार्केटेड सरप्लस, ये दो काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं। मार्केटेबल सरप्लस और मार्केटेड सरप्लस, इनको बेहतरीन तरीके से आप देख लेना। प्रीवियस वीडियो जो मैंने अपलोड की है उस वीडियो में ये क्वेश्चंस कराए गए हैं। तो मार्केटेबल सरप्लस क्या होता है? स्टॉक में कुल उत्पाद का वह हिस्सा जिसे किसान बेचने के लिए इच्छुक है मार्केटेबल सरप्लस कहलाता है। स्टॉक में कुल उत्पाद का वह हिस्सा। तो मार्केटेबल सरप्लस क्या होता है? जैसे किसी किसान के पास में मान लीजिएगा टोटल 20 कुंटल गेहूं हुआ। कितना गेहूं हुआ? 20 कुंटल गेहूं हुआ। इस 20 में वो जो है, इस 20 में वो केवल 10 कुंटल गेहूं की खपत कर पाएगा। उसके पास में 10 कुंटल गेहूं बच जाता है। उसके पास में कितना गेहूं बचा? 10 कुंटल। अब जो गेहूं ये बचा है इसको ये बाजार में बेचेगा, इसको ये बाजार में बेच देगा, तो यही क्या कहलाएगा? मार्केटेबल सरप्लस। यानी कुल गेहूं था 20 कुंटल, दस कुं-, 10 कुंटल उसने अपनी ज़रूरत के लिए रख लिया, 10 कुंटल उसके पास अधिक है, और वो 10 कुंटल जो अधिक है उसको बेचकर वो प्रॉफिट कमाएगा, अपनी आर्थिक जो, जो, जो ज़रूरतें हैं उसको पूरी करेगा। तो ये क्या कहलाता है? ये तो कहलाता है मार्केटेबल सरप्लस। समझ गए होंगे आप बात को। लेकिन जो मार्केटेड सरप्लस है ये क्या होता है? किसी एक समय में स्टॉक का वह हिस्सा जिसे बिक्री हेतु किसान बाजार में लाता है। किसी एक समय में, पर्टिकुलर एक टाइम में स्टॉक का वह हिस्सा जिसे बिक्री हेतु किसान बाजार में लाता है उसको बोलते हैं marketed surplus. Agriculture price, price commission की स्थापना 1965 में, ये अलग पार्ट है, इसकी कोई ज़रूरत नहीं है आप पढ़ने की। लेकिन किसी एक समय में स्टॉक का वह हिस्सा जो बिक्री हेतु किसान बाजार में लाता है, कोई भी पर्टिकुलर एक टाइम है, चाहे वो विंटर सीजन की क्रॉप लेके आए, चाहे वो, अ, समर सीजन क्रॉप को बाजार में लेकर बेचने के लिए आए, तो इस कंडीशंस को बोलते हैं क्या? मार्केटेड सरप्लस। दोनों में अंतर आपको समझ में आ गया होगा। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट की तरफ चलें। मोनोपोलिस्टिक कंपटीशन, ये प्रश्न भी एग्जाम में आ सकता है, इंपॉर्टेंट है। मोनोपोलिस्टिक कंपटीशन क्या होता है? ऐसी स्थिति में उत्पादक बहुत होते हैं, लेकिन प्रत्येक उत्पादक अलग-अलग उत्पाद उत्पन्न करता है। मानी मोनोपोलिस्टिक क्या होता है? उत्पादक बहुत सारे होंगे और वो जो प्रत्येक उत्पादक है वो अलग-अलग उत्पाद उत्पन्न करेंगे और बेचता है। प्रत्येक उत्पादक को अपने उत्पाद पर मोनोपोली होता है, एकाधिकार होता है। मान लीजिएगा जैसे 50 फार्मर हैं, 50 किसान हैं, और ये किसान 50 किसान विभिन्न प्रकार की अलग-अलग प्रकार की फसलों को उगाएंगे। तो जब अलग-अलग फसलों को उगाएंगे, जो उत्पादन होगा, जब उस उत्पादन को वो बेचेंगे तो अप, उनका नियंत्रण होगा, वो अपने हिसाब से बेचेंगे, पूरा अधिकार होता है उनका उत्पाद पर। खरीदने वाले का कोई इसमें ज़्यादा वो नहीं होता, क्योंकि वो चाहेगा तो बेचेगा। जैसे मान लो एक किसान ने गेहूं खेती की, किसी ने कर लिया मक्का, और सब अलग-अलग प्रकार की फसलों को लेंगे, तो गेहूं जिसको ज़रूरत होगी, जो गेहूं खरीदने आएगा तो उसका, जिससे खरीदेगा उसका पूरा अधिकार, वो कहेगा मैं 2000 नहीं पड़ेगा, क्योंकि उसके मन की बात है। तो उसको बोलते हैं क्या? मोनोपोलिस्टिक।
क्योंकि एकाधिकार, उसका पूरा अधिकार होता है अपने उत्पाद पर। जबकि ओलिगोपोली, जबकि ओलिगोपोली क्या होता है? ऐसी स्थिति में कुछ ही विक्रेता होता है, एक ही तरह की वस्तुओं या कुछ विभिन्न उत्पादों का विक्रय करता है, सभी विक्रेता उत्पाद मूल नीति पर परस्पर निर्भर रहता है। यानी सीधी सी बात है, ओलिगोपोली में क्या होता है, इसमें विक्रेता कम होते हैं, है ना, विक्रेता कम होते हैं क्योंकि एक ही तरह की वस्तुओं या कुछ विभिन्न उत्पादों का विक्रय करता है, तो यहाँ पे विक्रेता कम होंगे बेचने वाले, ठीक है ना, खरीदने वाले ज़्यादा होंगे, तो इस कंडीशंस को बोलते हैं ओलिगोपोली। नेक्स्ट क्वेश्चन, मोनोपोली, अर्थात एक ही विक्रेता या उत्पादक। मोनोपोली का मतलब होता है एक से, या तो एक विक्रेता होगा या तो एक उत्पादक होगा, इस कंडीशंस को क्या बोलते हैं? मोनोपोली। प्रायोगिक तौर पर सामान्य दशाओं में उपरोक्त तीनों प्रकार की बाजार की दशाएं किस कृषि सेक्टर में देखने को नहीं मिलती। समझ पा रहे बात कि नहीं? कृषि सेक्टर में इस प्रकार की जो मोनोपोलिस्टिक हो, चाहे ओलिगोपोली हो, चाहे मोनोपोली, कृषि सेक्टर में बहुत कम ये कंडीशंस देखने को मिलती हैं। सो गाइज, ये थी आज की क्लास। उम्मीद है आपको क्लास पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक करें, दोस्तों में शेयर करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई जानकारी के साथ में। नमस्कार, थैंक यू.